नमस्कार दोस्तों, S N ELECTRICAL ACADEMY के यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, हम एक बार फिर आपके बीच उपस्थित हुए हैं इलेक्ट्रीशियन ट्रेड थ्योरी के cbt exam का आज के पेपर का एनालिसिस लेकर के। दोस्तों, आज हमको स्टूडेंट ने इलेक्ट्रीशियन ट्रेड थ्योरी के और कुछ वर्कशॉप कैलकुलेशन के भी क्वेश्चन सेंड किए हुए हैं। उन्हीं क्वेश्चनों को आज हम डिस्कशन आपके बीच करेंगे और जो स्टूडेंट कल एग्ज़ाम देने जाएंगे वो स्टूडेंट इन क्वेश्चनों को अच्छे से देखेंगे और समझेंगे। यदि किसी क्वेश्चन पे डाउट हो जाएगा तो हमें कमेंट कर सकते हैं, हम उसका रिप्लाई ज़रूर देंगे। तो दोस्तों, साथ ही साथ आपसे निवेदन करते हैं कि मैं न्यू इंडियन आईटीआई में पढ़ाता हूं, उनकी जो सहयोगी संस्था है उनके सभी स्टूडेंट से मेरा निवेदन है कि वो स्टूडेंट जिनका सेशन 21-23 है, वो स्टूडेंट यदि इलेक्ट्रीशियन के हैं, वेल्डर के हैं, डीजल मैकेनिक के हैं और वेल्डर के हैं, उन सभी स्टूडेंट से मेरा निवेदन है कि इस कि वे सभी स्टूडेंट इस चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, क्योंकि दोस्त हम बहुत जल्द आपके बीच एक सीरीज लाने वाले हैं। वो सीरीज होगी वर्कशॉप कैलकुलेशन की और इलेक्ट्रीशियन ट्रेड थ्योरी की, जो हम यूट्यूब पे एक घंटे वर्कशॉप कैलकुलेशन और एक घंटे इलेक्ट्रीशियन ट्रेड थ्योरी पढ़ाएंगे। तो इसमें इस समय जो दिक्कत है वो ये दिक्कत है कि हमें यूट्यूब द्वारा ऑनलाइन पढ़ाने के परमिशन नहीं मिल पा रहा है। यदि आप सभी स्टूडेंट यदि सपोर्ट कर देंगे, सभी स्टूडेंट यदि इस चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे तो हमें यूट्यूब द्वारा ऑनलाइन अनुमति मिल जाएगी पढ़ाने के लिए। तो आप जितना जल्दी ये हमारा सपोर्ट कर देंगे तो मैं आपके बीच ये बहुत जल्द सीरीज ला दूंगा। तो साथ ही साथ आप सभी स्टूडेंट से ये निवेदन रहेगा कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों से भी सब्सक्राइब करा दें। तो आइए दोस्तों, आज जो cbt exam में, जो कि आपको पता भी होगा, इलेक्ट्रीशियन ट्रेड थ्योरी के वेल्डर के भी, फीटर के भी, डीजल मैकेनिक के भी, जिनका बैक पेपर है उन बैक का पेपरों का एग्ज़ाम हो रहा है, जो एक फरवरी से ही स्टार्ट हो गया है। तो आज के पेपर का हम एनालिसिस करेंगे कि आज के पेपर का लेवल कैसा रहा। आज के पेपर में इलेक्ट्रीशियन ट्रेड थ्योरी के क्वेश्चन हैं और कुछ डब्ल्यू सी एस यानी वर्कशॉप कैलकुलेशन के भी क्वेश्चन हमारे पास स्टूडेंट ने भेजा हुआ है। उन्हीं क्वेश्चनों को हम आज देखेंगे। तो ये जो पहला नंबर क्वेश्चन पूछा गया था ये वृत्त है और इस वृत्त वृत्त का पीडीएफ बनाते वक्त क्वेश्चन मिट गया है। तो इस वृत्त का जो पूछा गया था कि इसकी परिधि क्या होती है, तो वृत्त की परिधि का फार्मूला पूछा गया था। तो वृत्त की परिधि का जो फार्मूला होता है वो टू पाई आर होता है, और यदि क्षेत्रफल कहता तो पाई आर स्क्वायर हो जाता। फिलहाल यहाँ परिधि पूछा है इसलिए टू पाई आर होगा, जो ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, टू पाई आर. नेक्स्ट जो क्वेश्चन आज पूछा गया था वो ये 68 नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि वृत्त के क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है। तो वृत्त के क्षेत्रफल का जो फॉर्मूला होता है पाई आर स्क्वायर होता है, जो ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है ये 117 नंबर और 118 नंबर क्वेश्चन पूछे गए थे। ये क्वेश्चन है 117 नंबर, ये है a to the power m into a to the power n. इसमें क्वेश्चनों को हल करने का तरीका होता है कि जिसका बेस समान हो और ये आपस में गुणा में हो तो इनकी घातें जुड़ जाती हैं। यहाँ देख रहे हैं कि इसका भी बेस ए है और इसका भी बेस ए है, यानी आपस में घातें जुड़ जाएंगी, यानी m plus N हो जाएगा, जो ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था ये 118 नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि a to the power m upon a to the power n, जब बेस समान हो और राशियां आपस में भाग के रूप में हो तो इसको ऊपर ले जाएंगे तो माइनस में हो जाएगी, यानी a to the power m minus n हो जाएगा, जो ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था ये 121 नंबर भी क्वेश्चन आया हुआ था। इसमें इसका हल करना है, यानी a to the power m का पावर n को हल करेंगे तो a to the power m है का पावर n है, यानी ये आपस में गुणा हो जाएगा, यानी a to the power m into n हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा।
नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था, ये तेरह नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि यदि सम यदि वस्तु समतल पर ऊपर की ओर है तो बल क्या होगा? तो F equal to होता है W sine theta plus phi upon cos theta, ये फार्मूला होता है जो ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था डब्ल्यू सी एस में, ये क्वेश्चन पूछा गया था कि घर्षण गुणांक का फॉर्मूला या सूत्र क्या होता है। तो घर्षण गुणांक का जो फार्मूला होता है उसे घर्षण गुणांक को हम म्यू से प्रेजेंट करते हैं, इसको हम म्यू कहते हैं। म्यू इक्वल टू होता है एफ अपान डब्लू। डब्लू जो है कार्य है और एफ जो है बल है, और इसको घर्षण गुणांक कहते हैं। घर्षण गुणांक को म्यू से प्रेजेंट करते हैं, यही फार्मूला इसका होता है जो ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। दोस्तों यही वर्कशॉप कैलकुलेशन में क्वेश्चन हमारे पास स्टूडेंट ने भेजा हुआ था। अब इलेक्ट्रीशियन ट्रेड थ्योरी का क्वेश्चन हमारे पास स्टूडेंट ने भेजा हुआ है। आइए इसका लेवल हम देखते हैं कि आज जो क्वेश्चन का लेवल रहा वो कैसा रहा। तो 232 नंबर क्वेश्चन पूछा गया था, इसमें कह रहा है कि लीकेज, लीकेज करंट प्रोटेक्शन से बचाव हेतु वायरिंग सर्किट के साथ साथ कौन सा सर्किट ब्रेकर प्रयोग किया जाता है। तो लीकेज करंट प्रोटेक्शन से जो सर्किट ब्रेकर प्रयोग किया जाएगा वो ई एल सी बी होगा, यानी अर्थ लीकेज सर्किट ब्रेकर, जो ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। ओ सी बी का फुल फॉर्म होता है ऑयल सर्किट ब्रेकर और एम सी बी का होता है मिनिएचर सर्किट ब्रेकर। ये हमारे घरेलू में भी इंस्टॉल रहती है एम सी बी। एम सी बी का फुल फॉर्म होता है मिनिएचर सर्किट ब्रेकर और ये ओवरलोड और शॉर्ट सर्किट दोनों में प्रोटेक्शन देती है और ये मैनुअली ऑपरेट हो जाती है। इसकी जो रेटिंग होती है वो पाँच एम्पियर से साठ एम्पियर तक होती है और इसका अपडेटेड डाटा जो है वो छः एम्पियर से तिरसठ एम्पियर हो गया है और 230 वोल्ट होती है। और इसी का अपडेटेड रूप जो हो गया है इस समय M C C B R आ रहा है। इसका जो फुल फॉर्म होता है मोल्डेड केस सर्किट ब्रेकर होता है और इसकी जो करंट रेटिंग होती है वो पच्चीस हज़ार एम्पियर तक होती है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था वो 233 नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि पावर कट ऑफ के बाद कौन सा रिले अपने संपर्कों को स्थिति बनाए में रखती है, मतलब मेक करके रखती है। तो कौन सी रिले है जो यदि सप्लाई ऑफ हो जाती है तो भी अपने कंटेक्ट पॉइंट को मेक यानी बनाए रखती है, जोड़ के रखती है, तो वो जो रिले होती है वो लैचिंग रिले होती है। ऑप्शन नंबर डी में आप देखेंगे तो लैचिंग रिले दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था, इस फिगर को देख करके आपको बताना है कि ये किस सर्किट ब्रेकर का है। तो ये जो है सर्किट ब्रेकर, ये एयर ब्लास्ट सर्किट ब्रेकर है। इसको शॉर्ट में ए सी ए बी सी बी कहते हैं, एयर ब्लास्ट सर्किट ब्रेकर। और इसका जो यूज किया जाता है वो 132 केवी में किया जाता है। जब आप सब स्टेशन पे देखेंगे तो इस टाइप के सर्किट ब्रेकर आपको मिलेंगे और इसका यूज जो है ट्रेनों में भी किया जाता है। क्वेश्चन पूछा जाता है कि ट्रेनों में कौन से सर्किट ब्रेकर का प्रयोग किया जाता है, तो ए बी सी बी यानी एयर ब्लास्ट सर्किट ब्रेकर का ही प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था वो 235 नंबर, इसमें कह रहा है कि सर्किट ब्रेकर की टूटने की क्षमता का मूल्यांकन कैसे किया जाता है। मतलब इंग्लिश साइड में आप देखेंगे तो यहाँ लिखा है कि रप्चरिंग कैपेसिटी, मतलब सर्किट ब्रेकर की रप्चरिंग कैपेसिटी को पूछा है, तो उसको हम मेजर करते हैं, मापते हैं एमवीए में, मतलब मेगावोल्ट एम्पियर में। ऑप्शन नंबर सी में आप देखेंगे एमवीए दिया हुआ है, यानी ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। जो ट्रांसमिशन लाइन की वोल्टेज होती है उसको हम किलो वोल्ट में मेजर करते हैं। जनरेटर और मोटर को रेटेड किया जाता है तो किलो वाट में किया जाता है। और जब हम कैपेसिटर को पावर फैक्टर इम्प्रूव में यूज करते हैं तो उस समय कैपेसिटर की जो रेटिंग करते हैं वो के वी ए आर में करते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था वो 134 नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि डीसी मोटर में बल आघूर्ण के समानुपाती कौन होता है, यानी टार्क के समानुपाती कौन होता है, तो टार्क समानुपाती फाई आई ए होता है। शंट मोटर है तो उसमें आई ए होगा, केवल आर्मेचर करंट होगी। अगर सीरीज मोटर होगा तो उसमें करंट के स्क्वायर हो जाता है। फिलहाल यहाँ कंडीशन नहीं लगा है कि शंट है कि सीरीज है, सिर्फ कहा है डीसी मोटर। तो आप टार्क समानुपाती फाई आई स्क्वायर भी लगा सकते हैं या आई भी लिख सकते हैं। तो यहाँ आप देख रहे होंगे कि टार्क के ठीक समानुपाती जो हुई वो आर्मेचर करंट हुई, क्योंकि शंट मोटर में फ्लक्स जो होता है वो कांस्टेंट होता है, लेकिन सीरीज मोटर में फ्लक्स जो है वेरिएबल होता है। तो यहाँ जो हुआ आर्मेचर करंट हुई। ऑप्शन नंबर डी में आप देखेंगे तो दिया हुआ है आर्मेचर करंट, यानी ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा।
नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था 135 नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि वीएफ ड्राइव में आईबी आईजीबीटी का क्या होता है। वीएफ मतलब वेरिएबल फ्रीक्वेंसी ड्राइव में आईजीबीटी, आईजीबीटी का फुल फॉर्म होता है इंसुलेटेड गेट बाइपोलर ट्रांजिस्टर। इसका यूज कहाँ किया जाता है? तो इसका यूज इन्वर्टर स्विचिंग डिवाइस में किया जाता है। आप जानते भी होंगे कि इन्वर्टर का जो काम होता है वह डीसी टू एसी करने का काम इन्वर्टर का होता है। तो वेरिएबल फ्रीक्वेंसी ड्राइव में आईजीबीटी का काम हुआ इन्वर्टर स्विचिंग डिवाइस में, और आईजीबीटी का full form insulated gate bipolar transistor. Option number A जो दिया हुआ है इन्वर्टर स्विचिंग डिवाइस में, यानी ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था ये 77 नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि कंट्रोल पैनल वायरिंग में प्रयुक्त गौण का नाम क्या है। मतलब ये कंट्रोल पैनल वायरिंग में ये एस एस सीरीज का नाम क्या है। तो इस ड्राइंग को आप देख करके इस ड्राइंग का जो नाम हुआ उसका नाम जो होता है वो क्रोमेट होता है, क्रोमेट। ऑप्शन जो ए है लग है, थिम्बल है, क्रोमेट है, यानी ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है क्रोमेट, यानी ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था ये 78 नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि पैनल बोर्ड में कौन सा डिवाइस ओवरलोड और शॉर्ट सर्किट से प्रोटेक्शन देता है। पैनल बोर्ड में कौन सा ऐसा उपकरण है जो ओवरलोड और शॉर्ट सर्किट दोनों से प्रोटेक्शन देता है, तो वो होता है एमसीबी। एमसीबी, आईएमसीबी का फुल फॉर्म जो होता है miniature circuit breaker. Option number D में दिया हुआ है मिनिएचर सर्किट ब्रेकर यानी एमसीबी, तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था, इस फिगर को देख करके ये बताना है कि ये कौन सी मोटर का है। ध्यान से आप देखिएगा तो यहाँ सप्लाई दिया जा रहा है, यहाँ पॉजिटिव टर्मिनल है और यहाँ मतलब यहाँ फेज है और यहाँ न्यूट्रल है, और इस ठीक सप्लाई के समानांतर में ये कैप्सी वाइंडिंग की गई है। इस वाइंडिंग को रिप्रेजेंट किया गया है you one you to से, यानी ये जो वाइंडिंग हुई रनिंग वाइंडिंग हुई, और इस सप्लाई के सीरीज में ये एक वाइंडिंग की गई है, इसको डिनोट किया है जेड वन जेड टू से, यानी ये जो वाइंडिंग होगी ये स्टार्टिंग वाइंडिंग होगी। स्टार्टिंग वाइंडिंग का दूसरा नाम एक्सिलरी बाइंडिंग होता है और रनिंग बाइंडिंग का दूसरा नाम मेन बाइंडिंग होता है। इसमें दो कैपेसिटर लगाए गए हैं, C1 और C2, और C2 capacitor के साथ एक सेंट्रीफ्यूगल स्विच भी लगा है। इसका फंक्शन यह है कि जब ये मोटर 75 से 80 परसेंट गति प्राप्त कर लेगी अपनी सामान्य गति का, तो ये सेंट्रीफ्यूगल स्विच ऑफ हो जाएगा। आ उस कंडीशन में C2 जो कैपेसिटर है वो सर्किट से डिस्कनेक्ट हो जाएगा और C1 के साथ लगातार मोटर चलती रहेगी। अर्थात इस मोटर का जो नाम हुआ, क्योंकि स्टार्टिंग में कैपेसिटर लगा है और 75 से 80 परसेंट गति पर डिस्कनेक्ट हो रहा है और उसके बाद एक कैपेसिटर लगातार चलता, इसकी गति के साथ लगातार चल रहा है, रनिंग से स्टार्टिंग, स्टार्टिंग से रनिंग, अर्थात इसका नाम हुआ कैपेसिटर स्टार्ट, क्योंकि ये स्टार्ट किया तो कैपेसिटर स्टार्ट और ये एक साथ में चल रहा है तो कैपेसिटर रन मोटर, यानी capacitor start capacitor run motor इस मशीन का नाम होगा। जो ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है capacitor start capacitor run motor, यानी ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन आया हुआ था वो 216 नंबर क्वेश्चन आया हुआ था। इसमें कह रहा है कि एसी सिंगल फ़ेज़ मोटर किस प्रकार को कम्यूटेटर मोटर प्रकार के तहत वर्गीकृत की जाती है। मतलब सिंगल फ़ेज़ इंडक्शन मशीन में कम्यूटेटर मोटर टाइप में कौन सी सिंगल फ़ेज़ की मोटर आती है, तो वो जो मोटर आती है रिपल्सन मोटर आती है। ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है रिपल्सन मोटर, इसलिए ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था ये एक सौ नवासी नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि रोटरी स्विच के किस प्रकार के डिजाइन का सचित्र वर्णन किया गया है, इस स्विच का नाम बताना है। तो ये रोटरी स्विच और इसी को कॉइन स्लॉट भी कहते हैं, जो यहाँ पे सिंबल दे रहा है इसी को हम कॉइन स्लॉट भी कहते हैं, और इसको कहीं-कहीं रोटरी स्विच भी देता है। अभी एनएफएल का एग्जाम हुआ था, नेशनल फर्टिलाइजर लिमिटेड का, उसमें यही हूबहू कंप्यूटर की भाषा पे कॉपी पेस्ट करके ये पूछा गया था और इसका नाम पूछा गया था कि ये किस सिंबल का है, तो वहाँ पे रोटरी स्विच दिया हुआ था। और यहाँ पे जो कह रहा है क्वेश्चन कि ये किस टाइप का है ये वाले पार्ट को, तो ये कॉइन स्लॉट कहेंगे इसको। जो ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है सिक्के का स्लॉट यानी कॉइन स्लॉट, यानी ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा।
नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था, ये क्वेश्चन सिंबल दिया हुआ था और इसमें पूछा गया था कि ये कौन सा टेस्ट किया जा रहा है। तो ये जो है बाइंडिंग की गई है, स्टेटर बाइंडिंग है, और ये इसकी बाहर वाले भाग को आप कहिए बॉडी, बॉडी का दूसरा नाम योक होता है या दूसरा नाम उसका फ्रेम भी कहते हैं, और ये इसका बेस हो जाएगा। इसमें ये वाइंडिंग दिखाई गई है और यहाँ पे हम सप्लाई दे रहे हैं, मतलब इसमें जो टेस्ट किया जा रहा है ये निगेटिव और ये पॉजिटिव का संकेत दिया हुआ है, यानी ये जो टेस्ट किया जा रहा है वो पोलैरिटी टेस्ट किया जाता है। जब किसी भी मशीन की रिवाइंडिंग हो जाती है तो उसमें मशीन को चलाने से पहले उसमें सबसे पहला काम जो होता है वो पोलैरिटी टेस्ट का ही होता है। तो ऑप्शन जो ए दिया हुआ है पोलैरिटी टेस्ट, यानी ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। ये जो टेस्ट किया जा रहा है ये पोलैरिटी टेस्ट किया जा रहा है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था वो 171 नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि AC three phase induction motor का प्रारंभिक करंट क्या होता है। थ्री फेज इंडक्शन मशीन की स्टार्टिंग करंट क्या होती है, तो स्टार्टिंग करंट फुल करंट का 5 से 6 गुना होती है, जो ऑप्शन नंबर डी में दिया गया है कि पूर्ण भार धारा का 5 से 6 गुना, यानी ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था 135 नंबर, इसमें कह रहा है कि तीन कला मोटर में वाइंडिंग के बीच कला विस्थापन क्या होगा। जो फेज का क्रम है हमारे देश में वो आर वाई बी है, यानी रेड येलो ब्लू है, और ये आपस में एक दूसरे से 120 डिग्री पर स्थापित होते हैं। जैसे ये आर हुआ, वाई हुआ, ये बी हुआ, तो इसके बीच का जो एंगल होगा 120 डिग्री, इसके बीच का 120 डिग्री और इसके बीच का 120 डिग्री। ये ऐसे हुआ कि मैकेनिकल जो डिग्री टोटल होती है वो 360 डिग्री होती है, और इसमें दिया हुआ है फेज कितना है, 3 है, आप 3 से भाग देंगे तो 120 डिग्री आएगा, यानी तीन कला मोटर विस्थापन की वाइंडिंग का जो डिस्प्लेसमेंट होगा एंगल का वो 120 डिग्री होगा, जो ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है 120 डिग्री, इसलिए ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था 136 नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें आपको देख करके इस बताना है कि ये एक्स से दिखाए गए भाग का नाम क्या है। तो इस पूरे भाग को जो हम कहते हैं ये रोटर है, और रोटर में भी कौन सा टाइप का रोटर है, तो थ्री फेज इंडक्शन मशीन में बाउंड रोटर है। इस बाउंड रोटर का प्रयोग थ्री फेज इंडक्शन मशीन में, स्लिप रिंग इंडक्शन मशीन में प्रयोग किया जाता है।
और स्लिप रिंग इंडक्शन मशीन की जो विशेषता होती है उसकी हाई स्टार्टिंग टार्क होता है। तो इसमें ये इसका शाफ्ट है और ये रोटर का स्लॉट है और इसमें रोटर वाइंडिंग की गई है और इसके शाफ्ट पे ये तीन जो एक्स से दिखाए गए भाग का नाम पूछा है तो ये जो भाग है ये स्लिप रिंग है, यानी एक्स से दिखाए गए भाग का जो नाम है वो स्लिप रिंग है। ऑप्शन नंबर डी में आप देखेंगे तो स्लिप रिंग दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था 102 नंबर, इसमें कह रहा है कि डीसी मोटर के लिए स्टार्टर की क्या आवश्यकता है। तो डीसी मोटर में स्टार्टर की आवश्यकता ये है कि स्टार्टिंग में हाई करंट को कंट्रोल करने का काम डीसी मोटर में स्टार्टर का ही होता है स्टार्टिंग में। क्यों? क्योंकि स्टार्टिंग में जो बैक ईएमएफ होता है वो जीरो होता है और करंट जो है मोटर ज़्यादा लेती है, उस समय करंट को सीमित करने का काम जो करता है वो स्टार्टर ही करता है, अर्थात करंट कंट्रोलिंग का जो काम करेगा वो स्टार्टर करेगा। ऑप्शन नंबर डी में आप देखेंगे तो इसमें दिया हुआ है कि आर्मेचर करंट को सीमित करता है कौन? स्टार्टर, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था 103 नंबर, इसमें कह रहा है कि आर्मेचर वाइंडिंग का परीक्षण करने के लिए किस प्रकार के उपकरण का उपयोग किया जाता है। आर्मेचर वाइंडिंग का परीक्षण करना है, आप ध्यान से समझिएगा इस क्वेश्चन को। यदि हमको टेस्ट करना है तो इसमें ग्राउलर का प्रयोग किया जाता है और ग्राउलर जो होता है वो दो प्रकार का होता है, एक बाह्य ग्राउलर होता है और एक आंतरिक ग्राउलर होता है। आंतरिक ग्राउलर, ग्राउलर का से जो टेस्ट किया जाता है वो तीन प्रकार के टेस्ट किए जाते हैं, open circuit test, short circuit test और ग्राउंड टेस्ट। ये तीनों टेस्ट, टेस्ट जो है वो ग्राउलर से ही किए जाते हैं। अब इसमें जो है आंतरिक ग्राउलर और बाह्य ग्राउलर, दो ग्राउलर हुए। तो आंतरिक ग्राउलर का प्रयोग कहाँ किया जाता है? तो एसी मशीन में open circuit test, short circuit test और ग्राउंड टेस्ट ज्ञात करने के लिए आंतरिक ग्राउलर का प्रयोग किया जाता है। और बाह्य ग्राउलर का प्रयोग कहाँ किया जाता है? तो बाह्य ग्राउलर का प्रयोग डीसी मशीन में open circuit test, short circuit test और ग्राउंड टेस्ट ज्ञात करने के लिए किया जाता है। लेकिन यहाँ केवल पूछा है कि आर्मेचर वाइंडिंग, आर्मेचर वाइंडिंग का मतलब यह हुआ कि यहाँ जो ग्राउलर प्रयोग किया जाएगा वो बाह्य ग्राउलर प्रयोग किया जाएगा और इस पे आर्मेचर रख करके इसका टेस्ट किया जाएगा, open circuit test, short circuit test और ग्राउंड टेस्ट। तो यहाँ जो आर्मेचर वाइंडिंग का परीक्षण करना है तो इसमें जो प्रयोग किया जाएगा ग्राउलर प्रयोग किया जाएगा, जो ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है ग्राउलर, इसलिए ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। ए में जो दिया है मेगर, मेगर का प्रयोग हम इंसुलेशन रेजिस्टेंस मेजर करने में किया जाता है। और सी में दिया है मल्टीमीटर, मल्टीमीटर का दूसरा नाम होता है एबीओमीटर। एबीओमीटर यानी मल्टीमीटर से हम एक साथ करंट, वोल्टेज और रेजिस्टेंस तीनों मेजर कर सकते हैं। ओमीटर से भी हम रेजिस्टेंस का ही मेजर करते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था, छियानवे नंबर क्वेश्चन पूछा गया था, इसमें ये सिंबल दिया गया है, ये टार्क को निरूपित कर रहा है और ये स्पीड को, और इसमें कह रहा है कि ये जो फिगर ड्रा है ये किस मोटर को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो ये जो रिप्रेजेंट कर रहा है ये कम्युलेटिव कंपाउंड मोटर का है। क्यों? क्योंकि ऑप्शन नंबर ए में जो सीरीज है तो सीरीज का जो ग्राफ बनेगा वो ऐसे बनेगा, क्योंकि सीरीज मोटर पे हाई स्टार्टिंग टार्क होता है, लेकिन लोड बढ़ाते हैं तो इसकी स्पीड ज़्यादा गिरती है अपेक्षाकृत शंट मोटर का। शंट मोटर का जो होता है वो कम गिरता है, यानी शंट मोटर को एक कांस्टेंट स्पीड वाली मोटर भी कहा जाता है। तो यहाँ जो है इस फिगर को आप देख करके इसमें जो होगा ये कम्युलेटिव कंपाउंड मोटर होगा, क्योंकि इसकी स्पीड तो गिर रही है लेकिन अपेक्षाकृत कम गिर रही है। तो यहाँ जो हम कहेंगे कि कम्युलेटिव कंपाउंड मोटर यानी ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था वो संतानवे नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि फोर पॉइंट स्टार्टर में होल्डिंग कॉइल से जुड़े प्रतिरोधक का उद्देश्य क्या होता है। Holding coil, holding coil four point starter है तो वो उसके सीरीज में कनेक्ट होती है इसकी शंट फील्ड वाइंडिंग के, और इसका जो काम होता है एनवीसी में करंट जो फ्लो होती है उसको कंट्रोल करने का काम जो होता है वो होल्डिंग कॉइल का होता है एनवीसी में। एनवीसी का फुल फॉर्म जो होता है नो वोल्ट कॉइल, यानी होल्डिंग कॉइल के सीरीज में रेजिस्टेंस लगाने का उद्देश्य यह हुआ कि एनवीसी यानी नो वोल्ट कॉइल में करंट को सीमित करने का काम करता है। ऑप्शन नंबर ए जो है एनवीसी में धारा सीमित करता है, यानी ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। और एनवीसी का फुल फॉर्म याद रखिएगा नो वोल्ट कॉइल होता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था वो 69 नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि डीसी मोटर में ईएमएफ की गणना करने का फॉर्मूला क्या होता है। डीसी मोटर में याद रखिएगा डीसी मोटर हो या डीसी जनरेटर हो, दोनों में बैक ईएमएफ ज्ञात करने का फॉर्मूला एक ही होता है। अब वो फॉर्मूला होता है E B equal to phi Z N P upon sixty A.
ईबी जो है बैक ईएमएफ है, फाई जो है फ्लक्स है, जेड जो है कंडक्टर की संख्या है, एन जो है वो आर्मेचर के घूमने की गति है, पी जो है पोल है और ए जो है पैरेलल रास्तों की संख्या है। डीसी मोटर हो या डीसी जनरेटर हो, दोनों में ईएमएफ गणना करने का फार्मूला एक ही होता है और ये ये फार्मूला है E B equal to phi Z N P upon sixty A. आप ध्यान से देखेंगे तो सी ऑप्शन में ये दिया हुआ है E B equal to phi Z N P upon sixty A, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था ये सत्तर नंबर, इसमें कह रहा है कि चित्र में दिखाए गए उपकरण का नाम क्या है। तो ये जो उपकरण है ये ग्राउलर है और ग्राउलर में भी ये बाह्य ग्राउलर है। इसी पर हम आर्मेचर को रख करके आर्मेचर वाइंडिंग में open circuit test, short circuit test और ग्राउंड टेस्ट तीनों टेस्ट ज्ञात कर सकते हैं। तो ये बाह्य ग्राउलर है। अगर आंतरिक ग्राउलर होता तो एसी मशीन के स्टेटर में open circuit test, short circuit test और ग्राउंड टेस्ट तीनों ज्ञात करते हैं। तो यहाँ याद रखिएगा इस उपकरण का जो नाम है ग्राउलर है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था वो 61 क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि डीसी मोटर की गति की गणना करने के लिए किस सूत्र का प्रयोग किया जाता है। फार्मूला पूछा गया है डीसी मोटर के लिए। तो डीसी मोटर के लिए फार्मूला जो होता है N equal to E B upon phi होता है। एन जो है वो मोटर की गति है, ई बी जो है बैक ईएमएफ है और फाई जो है फ्लक्स है, यानी N equal to E B upon phi. Option number A में दिया हुआ है N equal to E B upon phi, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बासठ नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि चार पोल डीसी मोटर की आर्मेचर में डुप्लेक्स लैप बाइंडिंग है तो कितने समानांतर रास्ते होंगे। लैप बाइंडिंग में कंडीशन होता है कि लैप बाइंडिंग में जितने पोल होंगे उतने पैरेलल रास्ते होते हैं। यहाँ जो पोल है वो चार है तो रास्ते भी होंगे चार, लेकिन इसमें एक और कंडीशन लग गया है कि ये जो बाइंडिंग है ये डुप्लेक्स बाइंडिंग है, तो डुप्लेक्स बाइंडिंग है तो पैरेलल जो रास्ते होंगे उसमें दो से हमको गुणा करना होगा। जब गुणा होगा तो गुणनफल जो आएगा वो टोटल रास्तों की संख्या होगी। तो चार दूनी का आठ, यानी टोटल रास्तों की संख्या आठ हुई। ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है एट, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगर इसी कंडीशन में यहाँ ट्रिपलेक्स कहता तो यहाँ तीन से गुणा करते तो ये चार तिहाई का बारह, बारह रास्ते हो जाते। अगर यहाँ पे क्वाडुप्लेक्स देता, क्वाडुप्लेक्स का मतलब होता है फोर, तो यहाँ चार रखते और चचऊ का सोलह, मतलब सोलह रास्ते हो जाते। फिलहाल यहाँ डुप्लेक्स कहा था इसलिए हम दो लिए थे, चार दूनी का आठ, आठ रास्ते होंगे, यानी ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था, ये 36 नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि आर्मे आर्क वेल्डिंग के लिए किस प्रकार के डीसी जनरेटर का प्रयोग किया जाता है। याद रखिएगा, आर्क वेल्डिंग हो या चाप वेल्डिंग हो, दोनों वेल्डिंग में जो जनरेटर प्रयोग की जाएगी डिफरेंशियल कंपाउंड जनरेटर प्रयोग की जाती है, जो ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। ऑप्शन जो ए दिया है शंट जनरेटर, शंट जनरेटर का प्रयोग हम सेंट्रीफ्यूगल पंप, इलेक्ट्रोप्लेटिंग, एक्साइटिंग और बैटरी चार्जिंग सेट में प्रयोग करते हैं शंट जनरेटर का। सीरीज जनरेटर का प्रयोग हम डीसी ट्रांसमिशन लाइन में हुए वोल्टेज ड्रॉप को पूरा करने के लिए बूस्टर जनित्र के रूप में श्रेणी जनरेटर का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था, ये सैंतीस नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि डीसी जनरेटर में तरंग बाइंडिंग की विशेषता क्या होती है। तरंग बाइंडिंग यानी वेव बाइंडिंग। वेव बाइंडिंग को वहाँ हम प्रीफर करते हैं जहाँ पे वोल्टेज जो हो हाई हो और करंट जो हो लो हो, और इस तरीके से एक वेव हो गई तो वेव के लिए ये कंडीशन हो गया, एक हो गई लैप बाइंडिंग। तो लैप बाइंडिंग में ठीक वेव का उल्टा कंडीशन होता है, मतलब इसमें वोल्टेज जो होगा लो होगा और करंट जो होगी हाई होगी। यहाँ जो पूछा गया है वेव बाइंडिंग में, तो वेव बाइंडिंग में वोल्टेज जो होगा हाई होगा और करंट जो होगी लो होगी। ऑप्शन नंबर ए में दिया है करंट कम, धार वोल्टेज कम, गलत हो जाएगा। बी जो है हाई करंट, तो हाई करंट नहीं होगी। सी में कम धारा उच्च वोल्टेज, यानी ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा वेव बाइंडिंग के लिए। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था, ये क्वेश्चन पूछा गया था, पीडीएफ बनाते वक्त इसका क्वेश्चन मिट गया है। आप इसको फिगर को देख करके इस फिगर को आपको बताना है कि ये कौन से जनरेटर का है। आप ध्यान से देखिएगा तो यहाँ पे अलग से डीसी सप्लाई दिया जा रहा है और ये आर्मेचर बाइंडिंग है, इसकी ये शंट फील्ड वाइंडिंग है, यानी इसमें फील्ड एक्साइटेशन के लिए बाहर से डीसी सप्लाई दिया जा रहा है, अर्थात ये जो जनरेटर हुई सेपरेटली एक्साइटेशन जनरेटर हुई। तो ऑप्शन ए में दिया हुआ है शंट जनरेटर, तो शंट जनरेटर जो होता है सेल्फ एक्साइटेशन होता है, इसमें बाहर से डीसी की आवश्यकता नहीं होगी, तो ये नहीं होगा।
बी जो है श्रेणी श्रेणी जनित श्रेणी जनित भी सेल्फ एक्साइटेशन होता है तो इसमें भी बाह्य डीसी की आवश्यकता नहीं होगी, ये भी नहीं होगा। कंपाउंड में भी सेल्फ एक्साइटेशन होता है तो इसमें भी बाह्य डीसी की आवश्यकता नहीं होगी, तो ये भी नहीं होगा। लेकिन डी ऑप्शन में आप देखेंगे तो लिखा है कि सेपरेटली एक्साइटेशन जनरेटर, यानी इसमें बाहर से डीसी की आवश्यकता होगी, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था एट नंबर, इसमें कह रहा है कि जनरेटर द्वारा किस ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है। ध्यान से देखिएगा, जनरेटर जो होता है वो जनरेटर यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है, यानी generator mechanical energy to electrical energy, ये जनरेटर होता है जो ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है, यांत्रिक ऊर्जा मैकेनिकल एनर्जी, यानी ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। यदि इसी क्वेश्चन पे मोटर कहता कि मोटर किस ऊर्जा से किस ऊर्जा में रूपांतरण करता है, तो मोटर जो है वो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है, मतलब इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में मोटर कन्वर्ट करता है। यहाँ फिलहाल जनरेटर का पूछा था, इसलिए जनरेटर जो बदलेगा मैकेनिकल एनर्जी यानी यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में यानी इलेक्ट्रिकल एनर्जी में बदलेगा, इसलिए ऑप्शन नंबर यहाँ डी सही हो जाएगा। तो दोस्तों यही क्वेश्चन थे जो हमारे पास स्टूडेंट ने आज के cbt exam में, जिसका आईटीआई सेकेंड ईयर का जो बैकपेपर हो रहा है वो आज हुआ है, उन्हीं में ये क्वेश्चन आए हुए थे जो हमारे पास स्टूडेंट ने भेजा हुआ था, जो हम आपके बीच उन क्वेश्चनों को फुल डिस्कशन किए। इस यदि किसी क्वेश्चन में आपको डाउट हो जाता है तो हमें आप कमेंट कर सकते हैं, हम उसका रिप्लाई ज़रूर देंगे। और साथ ही साथ आपसे निवेदन रहेगा कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। तो इस वीडियो में बस इतना ही, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।